बहुजन समाज पार्टी चला रही है शासक बनो अभियान। हो सकत है कि तर्ज पर किया यह बड़ा ऐलान। कहा कि महाराष्ट्र में बिना हाथी के नहीं बनेगी महाराष्ट्र सरकार। जी हाँ साथियों, मैं हूँ हितेश और आप देख रहे हैं the think. Maharashtra यह महापुरुषों की धरती रही है और इसी महापुरुषों की धरती से लेकर के पूरे देश में जो है बहुजन समाज का आंदोलन गतिशील हुआ है और इस आंदोलन को गतिशीलता प्राप्त हुई है मान्यवर साहब कांशीराम जी की वजह से, जिन्होंने बहुजन समाज पार्टी बनाई और बहुजन समाज पार्टी के द्वारा पूरे आंदोलन को देश में एक पॉलिटिकल पावर मिला और पॉलिटिकल पावर के साथ में सोशल जो उसका स्ट्रक्चर है वो डेवलप हुआ और इसी के साथ में बहुजनों की स्थिति जो है दिन ब दिन सुधरने लगी। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर बोलते हैं कि आप जाओ और अपने घर की दीवारों पर लिख दो, इस तुम्हें इस देश की शासन करती कौम बननी है, शासन करती जात बननी है। मान्यवर साहब कांशीराम जी ने बाबा साहब की इसी बात को मानते हुए बहुजन समाज को शासक बना दिया। उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी की चार-चार बार सरकार बना दी। और अभी इसी बात को लेकर के 2024 के चुनाव को मद्देनजर रखते हुए अभी लोकसभा के भी चुनाव है और 2024 में महाराष्ट्र में विधानसभा के भी चुनाव है और इसी चुनावों को मद्देनजर रखते हुए बहुजन समाज पार्टी ने शासक बनो अभियान यह चालू कर दिया है। शासक बनो अभियान क्या है? तो शासक बनो अभियान जो इस देश में वंचित है, जो इस देश में शोषित है, जो इस देश में व्यवस्था से सताए गए लोग हैं, इन लोगों को शासन प्रशासन में हिस्सा मिलना चाहिए, इनकी भागीदारी होना चाहिए। और इसीलिए बहुजन समाज पार्टी इस देश के एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी तमाम मुस्लिम समुदाय को लेकर के शासक बनो अभियान चला रही है, जिसकी तर्ज पर बहुजन समाज मतलब कि 85% जो समाज है उसको शासक बनने पर, शासक बनने पर जोर दिया जा रहा है और बहुजन समाज पार्टी इस आंदोलन को गति देने का काम कर रही है। और अभी 2024 के चुनाव को लेकर के महाराष्ट्र के मुंबई में, महाराष्ट्र प्रदेश के मुंबई के बहुजन समाज पार्टी के कार्यालय में शासक बनो अभियान द्वारा यह बैठक जो है वो संपन्न हुई है। इस बैठक आकाश आनंद जी जो कि बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर है, साथ में राज्यसभा सांसद अशोक सिद्धार्थ साहब, महाराष्ट्र प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष संदीप ताजने और महाराष्ट्र प्रदेश के कोऑर्डिनेटर नितिन सिंह, तमाम बहुजन समाज पार्टी के बड़े पदाधिकारी इस मौके पर मौजूद थे। इस मौके पर इन सभी पदाधिकारियों का भव्य दिव्य बड़ा स्वागत किया गया, जिसके वजह से वहां पर एक बसपा में माहौल हो गया और उस माहौल को देख करके लग रहा है कि परिवर्तन जो है महाराष्ट्र में परिवर्तन होना बिल्कुल संभव है, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी को लेकर के जिस तरीके से इस देश का सामान्य आदमी जो है, एक कॉमन मैन जो काम कर रहा है और विचारधारा से ईमानदार होकर के वहां पर शासक बनो अभियान में पहुंच गया है और उसी को सफल बनाने के लिए इस देश का गरीब मजदूर और इस देश के बहुजन समाज के जितने भी साथी है वो वहां पर पहुंच चुके हैं। और इसी बात को लेकर के आकाश आनंद जी ने सभा को संबोधित किया। साथ ही उन्होंने ये कहा कि आने वाले 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी जो है बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकती है, जिसके वजह से आने वाले चुनाव में कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी की जो है नींद हराम हो सकती है, जिसके वजह से भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के ऊपर काफी प्रेशर बना हुआ है, काफी तनावपूर्ण स्थिति में वो है, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी पूरे देश में नहीं तो बहुजन समाज पार्टी की लोकप्रियता वर्ल्ड वाइज पॉपुलर हो गई है। बहुजन समाज पार्टी के चाहने वाले विदेशों में भी है। तो इस तरीके की पॉपुलैरिटी जो है बहुजन समाज पार्टी को मिल रही है। साथ ही बहन कुमारी मायावती जी के दिशा निर्देश के अनुसार और बहन कुमारी मायावती जी की नीतियों में आस्था रखते हुए बड़े-बड़े पार्टियों के जो पदाधिकारी है, बड़े-बड़ी पार्टियों के जो नेता है, बहुजन समाज पार्टी में प्रवेश कर रहे हैं, जिसके वजह से बहुजन समाज पार्टी का जो कारवां है दिन ब दिन बढ़ रहा है। और इसी बात को लेकर के शासक बनो अभियान जो है बड़ी ही गतिशीलता से, बड़ी ही तेजी से पूरे देश में चल रहा है और आकाश आनंद जी के हाथ में बहन कुमारी मायावती जी ने इसकी बागडोर दे दी है। अभी देखते हैं कि 2024 के चुनाव को लेकर के आकाश आनंद जी युवाओं का कितना दिल जी, दिल जीत लेते हैं और बहुजन समाज पार्टी का कारवां जो है वो कितना आगे बढ़ा लेते हैं। जिस मान्यवर साहब कांशीराम जी ने बाबा साहब की एक किताब पढ़कर इस महाराष्ट्र की धरती से ही जिस आंदोलन की शुरुआत की थी और इस आंदोलन को गति नहीं मिलने के वजह से और कुछ लोगों के वजह से मान्यवर साहब कांशीराम जी को यहाँ से उत्तर प्रदेश में जाना पड़ा और वहां पर उन्होंने इस बाबा साहब के आंदोलन को सफल बनाकर दिखाया। बहुजन समाज पार्टी की उत्तर प्रदेश में चार-चार बार सरकार बनाई, आम S C S T OBC के कई नेताओं को, कई लोगों को जो है शासक बनाया, एमपी बनाया, आमदार बनाया, खासदार बनाया और मंत्री बनाया। तो इस तरीके का जो शासक बनो अभियान जो है बहन जी के नेतृत्व में आकाश आनंद पूरे देश में निभा रहे हैं। और जिस उत्तर प्रदेश में चार-चार बार सरकार बन चुकी है और इस महाराष्ट्र की धरती से ही जहां पर आंदोलन की शुरुआत हुई थी, लेकिन आंदोलन उत्तर प्रदेश में जाकर के सफल हुआ है, लेकिन इस आंदोलन को महाराष्ट्र में फिर से सफल बनाने के लिए आकाश आनंद जी ने अपने हाथ में बहुजन समाज पार्टी की बागडोर पकड़ ली है, संभाल ली है। अभी आने वाले समय में देखते हैं कि आकाश आनंद जी बहुजन समाज पार्टी को कितना आगे बढ़ा पाते हैं और कितनी बहुजन समाज पार्टी को आने वाले चुनाव में सफलता मिलती है। सूत्रों से हालांकि ये पता चल रहा है कि बहुजन समाज पार्टी का जो ग्राफ है धीरे-धीरे बढ़ रहा है, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी दूर दराज के एरिया में जाकर के लोगों से बात कर रही है, लोगों की समस्याओं को जान रही है। आप तेलंगाना में देख सकते हैं कि आर एस प्रवीण कुमार सर कैसे किस तरीके से लोगों में जाकर के उनके बीच में जाकर के बात कर रहे हैं। उसी तरीके से आकाश आनंद भी पूरे देश में जो है लोगों से मिल रहे हैं, पूरे प्रदेशों में घूम रहे हैं, लोगों की समस्याओं को समझ पा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक के जो इस सरकार में जितनी भी ऐसी नीतियां बनाई जो दमनकारी है, जो अन्यायकारी है, जो इस देश के बहुजन समाज को, जो इस देश के उस आम नागरिक को तकलीफ दे रही है, उन सभी नीतियों के खिलाफ में बहुजन समाज पार्टी और माननीय आकाश आनंद जी आवाज उठा रहे हैं। तो इसी बात से यह साबित हो सकता है कि आने वाले चुनाव में बहुजन समाज पार्टी आकाश आनंद जी और परम आदरणीय बहन जी के नेतृत्व में बहुत बड़ा काम कर सकती है। अभी आने वाले समय में बहुजन समाज पार्टी महापुरुषों के इस आंदोलन को, इस विचारधारा को कहाँ तक के लेके जाती है, इस लड़ाई को कहाँ तक के पहुंचा पाती है, क्योंकि इस देश में तीन विचारधाराएं काम करती है। एक तो कांग्रेस की विचारधारा है जिसको हम गांधीवादी बोल सकते हैं, दूसरी भारतीय जनता पार्टी जो कि गोलवलकरवादी विचारधारा से जुड़ी हुई है, प्रेरित है, जो कि संविधान के विरोध में और संविधान को खत्म करने की बात करती है। और तीसरी विचारधारा, तीसरी बड़ी शक्ति इस देश में बहुजनों की शक्ति जो है, जिसको बहुजन समाज पार्टी बोला जाता है। और ये एक विचारधारा है, ये पार्टी नहीं, ये एक विचारधारा है। और इस पार्टी के द्वारा ही शासक बनो अभियान पूरे देश में बना रहे हैं। और, और शासक बनो अभियान के अंतर्गत अभी महाराष्ट्र में यह शासक बनो अभियान चल रहा है, जहां पर आकाश आनंद जी इस सभा में लोगों को संबोधित कर रहे हैं, कार्यकर्ताओं को रणनीति कैसे बनानी है, कैसे चुनाव को आ, हमको जीतना है और कैसी रणनीति बनाई जा रही जा सकती है, इस विषय पर आकाश आनंद जी ने बात कर रहे हैं। बहरहाल इस बात को लेकर के साथियों आप क्या सोचते हैं, क्या 2024 में आकाश आनंद जो है बड़ा कमाल कर पाएंगे? क्या 2024 में माननीय बहन मायावती जी प्रधानमंत्री बन सकती है? तो साथियों इन सही इन सवालों के जवाब अगर आपके पास में है तो आपको लगता है तो कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दे। बने रहे the thing पर, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।